नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mohan और आप देख रहे हैं digitech education. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं jacketing क्या होता है। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है ये jacketing, जो कि फील्ड के लिए या फिर किसी भी इंटरव्यू या फिर आप बोले कॉलेज के वाइवा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अधिकतर टीचर्स इसको पूछते हैं कि jacketing क्या होता है। तो सिंपल सी बात, पहले मैं आपको jacketing का एक फ़ोटो बताता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि आखिर में ये होता क्या है। जैसे कि आप इस फिगर के अंदर देख सकते हैं, इस फिगर के अंदर ये एक हमारा कॉलम है, ठीक है, जो कि पुराना है। और फिर हमने क्या किया, इसके ऊपर स्टील के रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करा रखे इसके आसपास से, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है इसी को हम लोग jacketing बोलते हैं। मतलब कि एक ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर हम जो पुराना कॉलम हो गया जो कि वीक हो चुका है, किसकी वजह से, एटमॉस्फेरिक कंडीशन की वजह से, उसको क्या करते हैं दोस्तों, फिर से रिनोवेट करते हैं जिससे कि उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाए, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं jacketing. जैसे कि यहाँ पर आपके लिए मैं डेफिनेशन लिख कर लाया हूँ। डेफिनेशन क्या कहता है कि jacketing is the process of strengthening weak RCC column. Clear है कि जो वीक rcc कॉलम है उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराना ही jacketing कहलाता है। अब इन कॉलम्स को हम लोग क्यों स्ट्रेंथ प्रोवाइड करा रहे हैं दोस्तों, कॉलम्स होते हैं ये टाइम के हिसाब से डेटोरिएट करने लगते हैं, मतलब कि खराब होने लगते हैं। किसकी वजह से? जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन होती है या फिर हम अच्छे से उसका मेंटेनेंस नहीं करते उसकी वजह से जो हमारे कॉलम्स है, कॉलम्स क्या कर जाते हैं, डेटोरिएट कर जाते हैं, मतलब कि बेकार हो जाते हैं और इनकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है। तो अब हम क्या करेंगे, किसी भी स्ट्रक्चर को फेल होने से रोकने के लिए इसको फिर से स्ट्रेंथन करते हैं और वो स्ट्रेंथन करने की जो प्रोसेस है उसी को हम नाम देते हैं क्या, jacketing. आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। ये डेफिनेशन आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और इसके बाद आपको jacketing से रिलेटेड कोई भी डाउट मेरे ख्याल से अब नहीं रहा होगा। So thank you for watching this video. ऐसी वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।